हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल में। आप देख रहे हैं Jh Sir classes। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे sleeping sickness disease क्या है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और एग्जाम में बार-बार पूछा गया है, तो हम इसे पूरा विस्तार से बताएंगे और याद भी करवा देंगे। तो पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो sleeping sickness disease क्या है, इसे आप विस्तार से पढ़ें, इसके लिए आप मेहनत करें। इससे पहले आप यह जान लीजिए कि हम इसे क्यों पढ़ें या हमारे सिलेबस में कहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों, जो ये sleeping sickness disease है, इसके बारे में पहले ये समझ लीजिए कि आपके सिलेबस में है कहाँ। तो जो आपका जूलॉजी का 1st paper है Bsc 3rdYear में, उसमें पहली ही यूनिट में कई पैरासाइट ऑर्गेनिज्म के नाम दिए गए हैं, जिसमें एक पैरासाइटिक एनिमल है trypanosoma. तो trypanosoma से तीन क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण बनते हैं और यही तीनों क्वेश्चन बार-बार एग्जाम में पूछे गए हैं, यही तीनों क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो जिसमें पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि what is the structure of trypanosoma या what is the morphology of trypanosoma, यानी कि trypanosoma की मॉर्फोलॉजी क्या है या trypanosoma की स्ट्रक्चर क्या है। ये तो हमने वीडियो के रूप में पहले ही यहाँ पर अपलोड कर रखा है चैनल पर। अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिए या अभी आई बटन पर क्लिक करिए और तुरंत देख लीजिए। इसके बाद फिर एक दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, what is the life cycle of trypanosoma या describe the life cycle of trypanosoma, यानी कि trypanosoma की लाइफ साइकिल का वर्णन करिए। इस टॉपिक का वीडियो भी मैंने अपलोड कर रखा है, अगर नहीं देखे हैं तो उसे भी आप देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है। अभी जाइए प्लेलिस्ट में उसे देख लीजिए। फिर इसके बाद इन दो क्वेश्चन के अलावा एक तीसरा भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि what is the pathogenicity of sleeping sickness, यानी कि sleeping sickness जो बीमारी है इसकी रोगजनकता क्या है, यानी कि ये बीमारी कैसे होती है, इसका सिम्पटम क्या है, इसका prevention क्या है और इसका उपचार कैसे किया जाता है, इस रोग की जांच कैसे की जाती है। ये सारा डिटेल आपको पाँच नंबर में या साढ़े सात नंबर में पूछ दिया जाता है। तो अब तो आप ये समझ गए हैं कि trypanosoma का जो लेसन है उसी लेसन से यह भी इम्पॉर्टेंट एक क्वेश्चन है जो बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये आपने समझ लिया कि हमें क्यों पढ़ना है। अब आइए हम आपको बताते हैं कि ये जो sleeping sickness disease है यह क्या है। तो जो sleeping sickness disease है इसका एक नाम और है गैम्बियन trypanosomiasis. इसके दो नाम है, एक sleeping sickness, एक गैम्बियन trypanosomiasis. और ये बीमारी होती है वेस्ट अफ्रीका में और यह trypanosoma के इन्फेक्शन से होती है जब सीसी मक्खी किसी पर्सन को काट लेती है तब, और वह सीसी मक्खी इन्फेक्टेड होना चाहिए कि यानी कि उसमें पहले से trypanosoma की स्टेज होनी चाहिए। तो यह sleeping sickness disease है।
अब आइए हम आपको ये बता दें कि sleeping sickness disease होती कैसे है और इसका लक्षण क्या है। यानी कि एग्जाम में सबसे पहले आप ये वाली हेडिंग डालेंगे, फिर हेडिंग डालेंगे पैथोजेनेसिस एंड सिम्पटम। दूसरी हेडिंग क्या डालेंगे, पैथोजेनेसिस एंड सिम्पटम। और इस हेडिंग में आप ये बता देंगे कि जो ये sleeping sickness है ये बीमारी कैसे होती है और जब ये बीमारी हो जाती है तो इसके लक्षण क्या-क्या हैं। ये दोनों बातें आप इस हेडिंग में बता देंगे। तो आइए हम देखें कि बीमारी होती कैसे है। तो सबसे पहले देखिए क्या है, the bite of an infected fly is usually followed by irritation near wound, frequently a local dark red spot develop. अब देखिए इसका मतलब ये हुआ कि जब सीसी मक्खी यानी सीसी फ्लाई मक्खी काट लेती है और वह मक्खी काटनी चाहिए जो मक्खी पहले से इन्फेक्टेड है, यानी कि उसमें ट्रिपेनोसोमा की स्टेज है, तो जब वह मक्खी काट लेती है तो क्या होता है, इरिटेशन नियर द वुंड, यानी कि जो घाव होती है जहाँ पर काटती है मक्खी उसके अगल-बगल जलन होने लगती है, खुजली होने लगती है। फिर क्या होता है, ये local dark red spot develop, और उसी घाव के आसपास, उस घाव के करीब रेड कलर के गाढ़े लाल कलर के चकत्ते बन जाते हैं। जब बार बार खुजली करेंगे, खुजली होगी तो ऑलरेडी चकत्ते बन ही जाएंगे। ये बात तो तब की है जब तक मक्खी काट लेती है। जब मक्खी काट लेती है तब। अभी इन्फेक्शन की बात तो बाद में है। अब देखिए इन्फेक्शन कैसे होता है, तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है infection is caused by the inoculation of trypanosomes. Infection कब होता है, जब ट्रिपेनोसोम्स सीसी मक्खी के द्वारा मनुष्य के ब्लड में छोड़ दिया जाता है तब इन्फेक्शन होता है, तब sleeping sickness होती है। अब देखिए क्या है, ट्रिपेनोसोम्स इनटू ह्यूमन ब्लड, जब ह्यूमन ब्लड में ट्रिपेनोसोमा को छोड़ दिया जाता है तब इन्फेक्शन हो गया। अब फिर देखिए क्या है, parasite invade cerebrospinal fluid become sleeping sickness. और जब ब्लड से होते हुए पैरासाइट, पैरासाइट कौन है, ट्रिपेनोसोमा है। जब ट्रिपेनोसोमा सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में, ध्यान से समझिए, यहाँ पर मान लीजिए मक्खी काटी और फिर वो ट्रिपेनोसोमा के हमारे ब्लड में छोड़ दिया और ब्लड में, ब्लड से होते होते वो ट्रिपेनोसोमा पहुंच गया सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में, और जब सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में पहुंच गया तब क्या हो गई, sleeping sickness. देखिए sleeping sickness, तब बीमारी हो गई। अब फिर इसके बाद क्या है, अदर सिम्पटम आर, और जब अभी जो सिम्पटम देखा रेड कलर के चकत्ते, इरिटेशन, ये तो मक्खी के काटने का सिम्पटम था, मक्खी के काटने का लक्षण था। लेकिन अगर sleeping sickness हो गई, ये बीमारी हो गई, तब कौन से लक्षण आते हैं? तो देखिए पहला लक्षण इसमें है वीकनेस। जिस पर्सन को sleeping sickness हो गई, पहला ही लक्षण है कि उसे कमजोरी होना शुरू हो जाएगा, उसे खुद से खुद को कमजोरी मालूम देगी। फिर इसके बाद क्या है, लॉस ऑफ वेट, उसका भार यानी वेट दिन प्रतिदिन घटता जाएगा, घटता जाएगा। फिर क्या है, एनीमिया, उसके बॉडी में ब्लड की कमी हो जाएगी। एनीमिया का मतलब ही होता है रक्ताल्पता, यानी कि ब्लड की कमी हो जाना। फिर इसके बाद क्या है, इंक्रीज पल्स रेट, जो पल्स रेट होती है वो धीरे धीरे क्या होती है, बढ़ने लगती है, बढ़ जाती है। फिर इसके बाद क्या है, एंड हेडेक, हेडेक मीन्स क्या है, सर दर्द भी करने लगता है। तो ये सारे लक्षण आप याद रखिए, अगर किसी को यह लक्षण है तो हो सकता है कि उसे sleeping sickness है, लेकिन क्लियर नहीं कि है, हो सकता है। फिर इसके बाद देखिए क्या है, the patient sleep at regular interval. जो पेशेंट होता है वो रेगुलर इंटरवल यानी कि बार बार उसे क्या है, स्लीपिंग यानी कि नींद आने लगती है, वो सोता रहता है। जब उसे कमजोरी है, बॉडी में ब्लड भी नहीं है, तो जायज़ सी बात है कि उसे बार बार सोने की इच्छा कहेगी, यानी कि उसको रेगुलर इंटरवल पर नींद आना शुरू हो जाएगी। And then lies in coma, और बहुत दिनों बाद वह फिर बेहोश भी होने लगता है, कोमा में चला जाता है। फिर आगे क्या है, death is always ultimate, death is always ultimate. अगर समय से उपचार नहीं हुआ तो पेशेंट की डेथ होना सुनिश्चित है, यानी कि मरीज मर भी जाएगा। फिर इसके बाद देखिए, ये तो आपने देख लिया कि इस बीमारी कैसे होती है। मक्खी काटती है, मक्खी से Trypanosoma ब्लड में चला जाता है, ब्लड में ब्लड से चला जाता है सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में, और तब हो जाती है sleeping sickness. और ये सारे लक्षण यहाँ पर मैंने दिखाया है, आप इसे याद रखिए। अब हम आपको बता दें कि dagnosis यानी कि इस बीमारी की जांच कैसे की जाती है। तो dagnosis का मतलब जांच पड़ताल, यानी कि इसका मतलब कैसे इसकी जांच की जाएगी कि वास्तव में sleeping sickness है या नहीं है, क्योंकि बिना जांच के सारे लक्षण के दिख जाने से ट्रीटमेंट अच्छा नहीं है। पहले उसका लेबोरेटरी कंफर्मेशन मिल जाए तभी जो है उसका ट्रीटमेंट यानी कि दवा देना चाहिए। तो अब देखिए dagnosis कैसे की जाती है। It is confirmed by the examination of peripheral blood. उस पेशेंट का पेरिफेरल ब्लड लेकर के एग्जामिनेशन किया जाए, उसका जांच किया जाए, या फिर एग्जामिनेशन ऑफ सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, या तो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड को लेकर के इस बीमारी का कंफर्मेशन किया जाए, यानी कि ब्लड में या फ्लूइड में Trypanosoma की स्टेज है कि नहीं है। अगर है तभी sleeping sickness है, अगर कोई Trypanosoma की स्टेज नहीं है तो इसका मतलब उस पर्सन को sleeping sickness नहीं है। और बहुत सारी बीमारियां हैं जिनका यह लक्षण आ सकता है। अब फिर आगे देखिए क्या है, Obtained by lumbar puncture. ये लंबर पंक्चर एक प्रोसीजर है जिससे ब्लड को निकाल कर उसको ट्रीट किया जाता है, यानी कि उसकी जांच की जाती है कि उसमें Trypanosoma की स्टेज है या नहीं है। अब नेक्स्ट देखिए क्या है इसका ट्रीटमेंट या थेरेपी, यानी कि अगर कंफर्म ये पता चल गया कि बीमारी है तो अब ट्रीटमेंट भी तो चाहिए। और ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है, कौन-कौन सी दवा इसके लिए यूज की जाती है, उन दवाओं का नाम भी मैं बताऊंगा। तो देखिए, देखिए लिखा गया है it can be treated in early stage. अगर बीमारी हुई है, आज पता चला कि कमजोरी है या नींद आ रही है, sleeping sickness का अगर एक ही दो दिन का भी हुआ है तो उसी समय अगर इसका ट्रीटमेंट कर दिया जाए तो बहुत अच्छा होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा गया but when once parasite entered the cerebrospinal fluid it is very hard to control. अगर ये Trypanosoma पहुंच गया सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में, यानी कि सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड पर चढ़ाई कर दिया, तब इसका ट्रीटमेंट बहुत हार्ड हो जाएगा, यानी कि तब ये बीमारी जल्दी कंट्रोल नहीं होती है। अब देखिए a number of drug uses. अगर ये बीमारी हुई है अर्ली स्टेज में कुछ मेडिसिन्स दिए जाते हैं, ड्रग दिए जाते हैं। अब देखिए वो कौन से ड्रग हैं। यहाँ पर देखिए लिखा गया है सुरेमिन सोडियम, सबसे पहले और बेस्ट मेडिसिन है सुरेमिन सोडियम। अर्ली स्टेज के लिए सबसे अच्छी दवा है सुरेमिन सोडियम। इसके अलावा भी है जैसे बेयर 205 या फिर एटॉक्सिल, ये दो तीन मेडिसिन्स हैं। और कुछ मेडिसिन्स हैं जो अर्ली स्टेज में अगर पेशेंट को खिला दिया जाए तो यह बीमारी आसानी से कंट्रोल की जा सकती है। इसके अलावा भी कुछ मेडिसिन्स हैं, जैसे देखिए पार्सेनोफेनिल ब्यूटेरिक एसिड, यह भी एक मेडिसिन है। और इसके अलावा फिर है जर्मेनिन, जर्मेनिन भी एक मेडिसिन है और आल्सो इफेक्टिव मेडिसिन, ये दोनों जो मेडिसिन है यह भी बहुत प्रभावी दवा है sleeping sickness के लिए। तो दवाओं का नाम आप याद रखिए, दो तीन बार लिख करके याद कर लीजिए। एग्जाम में अगर आप दवाओं का नाम दिखा देंगे, लिख देंगे तो बहुत इफेक्ट पड़ेगा और अच्छा अंक मिलता है, ये ज़रूरी भी होता है। यहाँ पर देखिए एक लाइन है, यह भी आप एग्जाम में दिखाएगा, आप भी जानते रहिए, याद रखिए। No any treatment without laboratory confirmation. जब तक लैब का कोई कंफर्मेशन ना हो तब तक किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट दिया जाना पेशेंट के लिए लाभकारी नहीं हो सकता है। हो सकता है बीमारी ना हो और ट्रीटमेंट चला दिया, चला दिया जाए तो इसका मतलब है कि इन दवाओं का साइड इफेक्ट भी हो सकता है। इसलिए बिना जांच के, बिना कंफर्मेशन के कोई भी ट्रीटमेंट दिया जाना अच्छा नहीं है। अब सबसे आखिरी पॉइंट है, ये भी ज़रूरी होता है, prevention.
अगर बीमारी हो गई है तो कंट्रोल करना ही है, लेकिन ऐसा भी कुछ उपाय किया जाए कि ये बीमारी हो ही ना, यानी ये बीमारी ना हो, तो उसके लिए क्या उपाय है? तो देखिए, सबसे पहला उपाय है eradication of vector tsetse fly by the spray of insecticide DDT. DDT का छिड़काव करके सीसी फ्लाई का, यानी कि वेक्टर, वेक्टर कौन है? सीसी फ्लाई है। सीसी फ्लाई को किल कर दिया जाए, उसको मार दिया जाए। जब सीसी फ्लाई नहीं रहेगी तो हमारी बॉडी पर वो trypanosoma की स्टेज नहीं आ पाएगी और तब यह बीमारी नहीं होगी। तो सबसे सीधा उपाय यही है कि वेक्टर को ही समाप्त कर दिया जाए। अब मक्खियों को समाप्त करने के लिए स्प्रे किया जाए। किसका स्प्रे? स्प्रे का मतलब छिड़काव, और किसका छिड़काव? डीडीटी का। तो सबसे कारगर यही उपाय है, सबसे अच्छा उपाय कि मक्खियों को ही ख़त्म कर दिया जाए। एक दूसरा यह भी उपाय है स्लॉटर ऑफ रिजर्वायर होस्ट। ये देखिए उपाय तो है, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकेबल नहीं है, मतलब ऐसा संभव नहीं है कि किया जाए। जो रिजर्वायर होस्ट इसके हैं, जैसे बफेलो है या पिग है, इनको ही किल कर दिया जाए तो भी ये बीमारी कंट्रोल, मतलब इस बीमारी का prevention किया जा सकता है, लेकिन यह करना उचित नहीं है, ऐसा हो नहीं पाएगा। एक और इसका उपाय है injecting one gram suramin every two to three month, यानी कि हर दो से तीन महीने पर एक ग्राम सुरेमिन का इंजेक्शन, एक ग्राम सुरेमिन इंजेक्ट करा लेना चाहिए हर पर्सन को, तो इस बीमारी से बचा जा सकता है। तो दोस्तों मेरी समझ से आपको पूरी तरह से इस बीमारी के बारे में कंफर्मेशन हो चुका है, यानी कि ये बीमारी क्या है और इस बीमारी का पैथोजेनेसिस क्या है, यानी ये बीमारी कैसे होती है और बीमारी हो जाए तो इसके लक्षण क्या-क्या हैं और इस बीमारी की जांच कैसे किया जाए, इसको कंट्रोल यानी कि क्या नाम है, ट्रीटमेंट यानी थेरेपी कैसे किया जाए, prevention कैसे किया जाए, ये सारी चीज़ें आपने डिटेल से देखा। तो कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए और पूरा वीडियो देखने के लिए लाइक और शेयर करने के लिए प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।